पुलिस सत्ता की शह पाकर जितने भी बेलगाम हो जाए, लेकिन जब उस पर कोर्ट का हथौड़ा पड़ता है तो कोई पार्टी या उसके नेता माई बाप बनकर नहीं आते हैं। Gujrat High court ने आज जो फैसला सुनाया है वो बेलगाम हो चुके पुलिस वाले के मुंह पर तमाचा है और दूसरे सभी पुलिस वालों को संदेश है कि किसी हाकिम के हुक्म के सामने इतने अंधे ना हो जाएं कि आपको पता ही ना चले कि क्या सही है और क्या गलत। Gujrat High court ने चार पुलिस वालों को चौदह दिनों की सजा सुनाते हुए सलाखों के पीछे भेज दिया है और साथ ही उन पुलिस वालों पर जुर्माना भी लगाया है। ऐसे में क्या है पूरा मामला, बताएंगे इस वीडियो में। नमस्कार, आदाब, आप देख रहे हैं खबर अड्डा और मैं हूं आपके साथ सुम्बुल ईरम। आज से एक साल पहले गुजरात के खेड़ा जिले में गरबा कार्यक्रम के दौरान तीन अक्टूबर की रात पत्थरबाजी हुई। खेड़ा पुलिस ने इस मामले में नौ लोगों को हिरासत में लिया। फिर सभी आरोपियों को गांव लाया गया और लोगों से माफी मंगवाई गई। इतना ही नहीं, पुलिस ने गांव वालों के सामने एक एक कर सबको पीटा। आरोपियों की पिटाई के कई वीडियो सामने आए हैं जिसमें आरोपियों को खंबे से बांध दिया गया। पुलिस वाले आरोपियों को लाठी से पिटते दिख रहे हैं। पुलिस की पिटाई पर गांव के लोग जश्न मनाते और गुजरात पुलिस जिंदाबाद के नारे लगाते हुए दिख रहे थे। उस वक्त एबीपी न्यूज से खबर को देखिए। गुजरात न्यूज, गरबा कार्यक्रम में पत्थरबाजी, भीड़ के बीच पुलिस ने आरोपियों को खंबे से बांधकर पीटा। दिवार ने लिखा था, गुजरात गरबा के आयोजन स्थल को लेकर विवाद में सात घायल, पुलिस ने संदिग्धों की सरेआम पिटाई की। पुलिस द्वारा आरोपी की पिटाई का मामला हाईकोर्ट पहुंचा, जहां कोर्ट ने पुलिस वालों को दोषी मानते हुए उन्हें जेल भेज दिया है। नवभारत टाइम्स की खबर में साफ है कि मुस्लिम युवकों को पीटने वाले चार पुलिसकर्मियों को चौदह दिन की जेल, हाईकोर्ट ने जुर्माना भी लगाया। तो वहीं हिंदुस्तान अखबार ने लिखा, पिछवाड़े पर डंडा मारना टॉर्चर नहीं, पुलिस की दलील नहीं आई काम, चार पुलिसकर्मियों को हुई सजा। दरअसल ग्यारह अक्टूबर को पुलिस अधिकारियों ने अदालत से कहा था कि लोगों के पिछवाड़े पर डंडे मारने को कस्टडी में टॉर्चर के तौर पर ना लिया जाए। पुलिस की तरफ से उनके वकील ने अदालत में दलील दी कि ये सारे अधिकारी पिछले दस पंद्रह सालों से विभाग में काम कर रहे, ऐसे में अगर इन्हें सजा मिलती है तो उनका प्रोफेशनल रिकॉर्ड प्रभावित होगा। पुलिस की तरफ से दलील पर दलील दी जाती रही, लेकिन अदालत ने एक ना सुनी और चार पुलिस वालों को दोषी मानते हुए उन्हें चौदह दिनों के लिए जेल भेज दिया। इस मामले में inspector AV Parmar, sub inspector DB Kumawat, head constable KL Dhabi, constable Raju Dhabi, इन चारों पुलिस को सजा सुनाई गई। आपको बता दें कि इन पुलिस वालों ने उन लोगों से नाक रगड़ते हुए माफी मांगी थी जिनकी पिटाई इसने खंबे में बांधकर की थी, और साथ ही कोर्ट से अपील की थी कि सजा के बजाय उन्हें पीड़ित को मुआवजा देने का आदेश दिया जाए, लेकिन पीड़ित परिवार ने मुआवजा लेने से इनकार कर दिया। तब Gujrat High court ने इन पुलिस वालों को सजा सुनाते हुए सलाखों के पीछे भेज दिया। उस खबर पर मीडिया की रिपोर्टिंग भी आप ना भूले होंगे जब पिछले साल न्यूज एटीन में अमन चोपड़ा ने पुलिस द्वारा मुस्लिम लड़के को मारने को पुलिस का डांडिया बता दिया था। तब एनबीडी ने दंगाई चोपड़ा पर जुर्माना लगाते हुए उसके उस कार्यक्रम की वीडियो को डिलीट करा दिया था।
तो Gujrat High court का यह फैसला नफरत में अंधे हो चुके पुलिस वालों के लिए सबक है। तो Gujrat High court के इस फैसले पर आप क्या सोच रहे हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। और हमारे फ्री जर्नलिज्म को आपके सपोर्ट की जरूरत है, वो तभी होगा जब आप जितना ज्यादा thanks button का इस्तेमाल कर हमारे मेंबर बनेंगे और इससे हमारी हौसला अफजाई करेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारा ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो khabaradda को फॉलो कर लीजिए।